कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सोमवार को गुजरात के पाटन में कांग्रेस कैंडिडेट्स Chandanji Thakor के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया।
માજી મંત્રી આદરણીય
इस दौरान राहुल गांधी संविधान, बेरोजगारी, अग्निवीर भर्ती और ओबीसी आरक्षण की बात की।
કરીએ છીએ.
राहुल ने कहा, सवाल यह है कि भारत का संविधान बचेगा या नहीं। गांधी ने आगे कहा कि सच्चाई यह है कि बेरोजगारी देश में 45 साल में सबसे उच्चतम स्तर पर है। देश की 90 फीसदी आबादी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओबीसी समुदाय की है, लेकिन कॉरपोरेट क्षेत्र और नौकरशाही में उनका कोई प्रतिनिधित्व नहीं है। राहुल ने वादा किया कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो अग्निवीर भर्ती खत्म कर देगी।
આન બાન શાન છે
2019 लोकसभा चुनाव में हिंदी भाषी राज्यों में कांग्रेस का प्रदर्शन बेहद खराब रहा था।
કે પાઘડી
गुजरात और राजस्थान में पार्टी कोई सीट नहीं जीत पाई थी।
ધારાસભ્ય
मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक एक सीटें मिली थीं।
અને જિગ્નેશભાઈ
गुजरात में 26, मध्य प्रदेश में 29, राजस्थान में 25 और उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीट हैं। इस लिहाज से पार्टी 160 सीटों में सिर्फ दो में ही जीत हासिल कर पाई थी। इस बार भी यही कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी चुनौती होगी।
ઉપર
अगर कांग्रेस इन राज्यों में आधी सीटें भी हासिल करती है तो विपक्षी दलों के गठबंधन का सत्ता में आना लगभग तय हो जाएगा।
દેવીની
राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि हिंदुस्तान में एक फीसदी लोगों चालीस फीसदी धन को कंट्रोल करते हैं।
કે સમગ્ર રાહબરી નીચે આજે
यह देश की सच्चाई है। ऐसे में पीएम मोदी और बीजेपी के लोग कहते हैं कि आरक्षण खत्म कर देंगे।
આપ સંબોધન કરો.
राहुल ने कहा कि आरक्षण का मतलब है देश में पिछड़ों, गरीबों, दलितों, आदिवासियों की भागीदारी। उन्होंने कहा कि निजीकरण और अग्निवीर जैसे काम आरक्षण को खत्म करने के तरीके हैं। गुजरात के पाटन में राहुल गांधी ने कहा कि 90 आईएएस अधिकारी दिल्ली में सरकार चला रहे हैं। राहुल ने आरोप लगाया कि वे बजट का एक एक रुपया बांटते हैं। 90 में से केवल तीन ही पिछड़े वर्ग से हैं। उन्हें पीछे बैठाया गया है। उन्हें एक छोटा सा विभाग दिया गया है, वित्त मंत्रालय में कोई नहीं है।
લોકસભા મત વિસ્તાર
पाटन में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने बीजेपी और पीएम मोदी पर जमकर भड़ास निकाली।
કે કોંગ્રેસ
राहुल गांधी ने वहां मौजूद लोगों से कहा कि अगर हम इस बार सत्ता में आते हैं तो हम नरेंद्र मोदी सरकार की ओर से लाई गई अग्निवीर योजना को रद्द कर देंगे।
મતદારોને સંબોધન
उन्होंने कहा कि बीते 45 साल में महंगाई अपने सबसे उच्चतम स्तर पर है।
જનતા પાર્ટીને મૂળ
लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है।
ખેડી નાખવાની છે.